Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। आज हम लोग Test-21 के अंतर्गत यूपीएससी प्रीलिम से संबंधित भारतीय राज्य व्यवस्था और शासन के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। संविधान के अनुच्छेद 75 में इसका विशेष उल्लेख किया गया है। अविश्वास प्रस्ताव पहली बार वर्ष 1971 में इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ जेबी कृपलानी द्वारा लाया गया। आपका पहला कथन गलत है। संविधान का अनुच्छेद 75 प्रधानमंत्री की नियुक्ति, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा और प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेगा। तो ये इस बात का उल्लेख अनुच्छेद 75 में है। वहीं अगर हम बात करें अविश्वास प्रस्ताव की, तो लोकसभा में कार्य संचालन और आचरण नियमों के तहत नियम 198 के अनुसार एक अविश्वास प्रस्ताव मंत्रिपरिषद के प्रति विश्वास व्यक्त करने वाला एक प्रस्ताव है और संविधान में कहीं भी इसका उल्लेख नहीं है। सेकंड वाला कथन भी यहां पर गलत है। यहां पे लिखा हुआ है विश्वास प्रस्ताव पहली बार वर्ष 1971 में इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ लाया गया, जो कि गलत है। अविश्वास प्रस्ताव पहली बार जेबी कृपलानी के द्वारा भारत चीन युद्ध के बाद नेहरू सरकार के खिलाफ अगस्त 1963 में पहली बार लाया गया। ये 1963 में जब इंडो चाइना वार हो गया है उसके बाद ये नेहरू परिवार के खिलाफ लाया गया है। ये 1971 में नहीं आया है बल्कि 1963 में लाया गया है और लाने वाले व्यक्ति हैं जेबी कृपलानी। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी गलत है। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत हैं, तो आपका आंसर होगा पहले का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। दूसरा प्रश्न है आपका, पारिवारिक या कुटुंब न्यायालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। राज्य सरकारों को किसी नगर या कस्बे के प्रत्येक ऐसे क्षेत्र के लिए कुटुंब न्यायालय की स्थापना करनी होगी जिसकी जनसंख्या 10 लाख से अधिक है। किसी कुटुंब न्यायालय के समक्ष किसी वाद या कार्रवाई से संबंधित पक्षकार किसी विधि व्यवसायी द्वारा प्रतिनिधित्व का हकदार है। पक्षकार संबंधित उच्च न्यायालय में केवल एक बार किसी निर्णय के विरुद्ध अपील कर सकते हैं। कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1984, तो इसमें इससे संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है और जो कुटुंब न्यायालय अधिनियम 1984 है यह राज्य सरकारों के लिए बाध्यकारी बनाता है कि वे 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले किसी नगर या कस्बे में कुटुंब न्यायालय की स्थापना करें। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही हो जाएगा। अब देखिए सेकंड वाला कथन यहाँ पर गलत है। यहाँ पर विधि व्यवसायी का लिखा गया है। विधि व्यवसायी का मतलब होता है वकील। तो कुटुंब न्यायालय के समक्ष अगर आपको वाद अपना रखना है तो आपको किसी वकील को करने की आवश्यकता नहीं है। हालांकि जरूरत पड़ने पर आप वकील से सलाह ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोर्ट की कार्रवाई की तरह यहाँ पर आप, आपको अपना वकील खड़ा करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। यह केवल एक अपील का अधिकार देता है और जो उच्च न्यायालय में ही की जा सकती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है कि पक्षकार संबंधित उच्च न्यायालय में केवल एक बार किसी निर्णय के विरुद्ध अपील कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सेकंड का भी, केवल एक और तीन।
तीसरा प्रश्न है आपका, उपराष्ट्रपति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, यह आपको बताना है। भारत में उपराष्ट्रपति का पद अमेरिकी उपराष्ट्रपति की तर्ज पर बनाया गया है। आधिकारिक वारंट के वरीयता क्रम में उपराष्ट्रपति को राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बाद तीसरा स्थान दिया जाता है। उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों से मिलकर बने निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। उपराष्ट्रपति के रूप में किसी व्यक्ति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि निर्वाचक मंडल अधूरा था। देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत में उपराष्ट्रपति का जो पद है ये अमेरिकी उपराष्ट्रपति की तर्ज पर बनाया गया है, तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अगर हम वरीयता क्रम में देखें तो सबसे पहले नंबर पर आपका प्रेसिडेंट आता है, यानी आपका जो राष्ट्रपति है ये पहले नंबर पर आता है, और सेकंड नंबर पर आपका जो है वाइस प्रेसिडेंट आता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, यानी उपराष्ट्रपति का देश में दूसरा सर्वोच्च पद होता है और आधिकारिक वारंट के वरीयता क्रम में वह राष्ट्रपति के बाद के स्थान पर आता है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा। तीसरा वाला कथन भी यहाँ पर सही नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों से मिलकर बने निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है, ये गलत है। उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के सदस्यों, जिसमें निर्वाचित और मनोनीत दोनों शामिल होते हैं, इनसे मिलकर बने निर्वाचक मंडल के सदस्यों के द्वारा किया जाता है, न केवल निर्वाचित सदस्यों से। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका चौथा वाला जो कथन है ये आपका कथन बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति के रूप में किसी व्यक्ति के चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती है कि निर्वाचक मंडल अधूरा था। तो यहाँ पर आपका चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका केवल दो और तीन कथन गलत हैं, तो आपका सही आंसर है तीसरे का सी, केवल दो और तीन कथन यहाँ पर असत्य हैं। चौथा प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, आपको बताना है। पहला है, मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है और वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। मुख्यमंत्री के वेतन और भत्ते संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। देखिए, मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल है वो निश्चित नहीं होता है और वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। हालांकि इसका मतलब यह नहीं है कि राज्यपाल उसे किसी भी समय बर्खास्त कर सकते हैं, इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है। जब तक उसे विधानसभा में बहुमत समर्थन प्राप्त है तब तक उसे राज्यपाल द्वारा बर्खास्त नहीं किया जा सकता है। लेकिन अगर वह विधानसभा का विश्वास खो देता है तो उसे इस्तीफा देना होगा या राज्यपाल उसे बर्खास्त कर देंगे। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन यहाँ पर सही नहीं है। यहाँ पर लिखा गया मुख्यमंत्री के वेतन और भत्ते संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, यह गलत है। मुख्यमंत्री के वेतन और भत्ते राज्य विधानमंडल द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, न कि संसद के द्वारा। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है चौथे का ए, केवल एक।
पांचवा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। सरकार द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से वित्त पोषित एक गैर सरकारी संगठन सूचना के अधिकार अधिनियम के दायरे में नहीं आता है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण द्वारा अपने रिकॉर्ड को कंप्यूटरीकृत किए जाने का प्रावधान है। देखिए, आपका पहला वाला कथन यहाँ पर सही नहीं है। आरटीआई अधिनियम की जो आपका आरटीआई अधिनियम है, इसकी धारा दो एच के अंतर्गत कुछ प्रावधान दिए गए हैं जिनके तहत सरकार द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से वित्त पोषित एक गैर सरकारी संगठन सूचना के अधिकार अधिनियम के दायरे में आता है, ना कि नहीं आता। तो यहाँ पर पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। अधिनियम के तहत प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण को अपने रिकॉर्ड कंप्यूटरीकृत करने हैं जिससे सूचना का विस्तृत प्रसार हो सके। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है पांचवें का बी, केवल सेकंड। छठवां प्रश्न है आपका, विधि आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। सर्वोच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश अथवा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश इस आयोग का अध्यक्ष होता है। यह एक गैर संवैधानिक गैर संवैधानिक सलाहकार निकाय है। इसका पांच वर्ष का निर्धारित कार्यकाल होता है। देखिए, पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश या उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश आयोग के अध्यक्ष होते हैं। तो यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत का विधि आयोग ना तो संवैधानिक निकाय है और ना ही वैधानिक निकाय। यह भारत सरकार के एक आदेश के द्वारा गठित एक कार्यकारी निकाय है और इसका प्रमुख कार्य कानूनी सुधारों हेतु कार्य करना है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। तीसरा वाला कथन यहाँ पर सही नहीं है। आयोग का गठन तीन वर्षों के निश्चित कार्यकाल के लिए किया जाता है और यह विधि और न्याय मंत्रालय हेतु एक सलाहकार निकाय के रूप में कार्य करता है। तो ये इसका गठन तीन साल के लिए किया जाता है, ना कि पांच साल के लिए। तो यहाँ पर आपका एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है छठवें का ए, केवल एक और दो। सातवां प्रश्न है आपका, संसद के सदस्यों की अयोग्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। निवारक निरोध कानून के तहत किसी व्यक्ति को नजरबंद करने के कारण उसकी संसदीय सदस्यता को समाप्त किया जा सकता है। दल बदल के आधार पर सदस्यता रद्द करने के प्रावधानों का उल्लेख संविधान की दसवीं अनुसूची में किया गया है। दल बदल के मामले में राज्यसभा और लोकसभा दोनों की सदस्यता समाप्त करने का निर्णय लोकसभा अध्यक्ष लेता है। संसद ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में प्रत्याशियों हेतु उनकी जो अयोग्यताएं हैं, किस आधार पर उनको अयोग्य ठहराया जाएगा, इससे संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किया हुआ है। तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत निवारक निरोध कानून के तहत किसी व्यक्ति को नजरबंद करने करने के कारण उसकी संसदीय सदस्यता को समाप्त नहीं किया जा सकता है। यानी यहाँ पर लिखा हुआ किया जा सकता है, जबकि ये नहीं किया जा सकता है। तो पहला वाला ये गलत है।
सेकंड वाला कथन आपका सही है। संविधान यह भी निर्धारित करता है कि किसी भी व्यक्ति की संसद बनने के लिए उस स्थिति में उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है यदि उसे दसवीं अनुसूची के प्रावधानों के तहत दल बदल के आधार पर दोषी पाया गया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला सही है। तीसरा वाला यहाँ पर सही नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है दल बदल के मामले में राज्यसभा और लोकसभा दोनों की सदस्यता समाप्त करने का निर्णय लोकसभा अध्यक्ष लेता है, ये गलत है। दसवीं अनुसूची के अंतर्गत जो अयोग्यता के प्रश्न पर निर्णय राज्यसभा में सभापति द्वारा और लोकसभा में अध्यक्ष के द्वारा लिया जाता है। तो यहाँ पर आपका थर्ड वाला जो कथन होगा ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल सेकंड वाला कथन सही है, तो आपका सही आंसर है साथ में का बी, केवल सेकंड। आठवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारत में जनगणना का पहला ऐतिहासिक संदर्भ कौटिल्य के अर्थशास्त्र में पाया जा सकता है। भारत में पहली समकालिक जनगणना वर्ष अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। देखिए, सबसे पहला साहित्य ऋग्वेद बताता है कि भारत में 800 से 600 ईसा पूर्व के दौरान किसी प्रकार की जनसंख्या की गणना को कैसे बनाए रखा गया था। तो यहाँ पर पहला वाला जो है गलत हो जाएगा, यानी ये ऋग्वेद में जिक्र किया गया है, ना कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत में पहली समकालिक जनगणना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी और तब से हर दस साल में एक बार जनगणना का निर्बाध कार्य किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। आपका सही आंसर है आठवें का बी, केवल सेकंड। नौवां प्रश्न है आपका, मुख्य चुनाव आयुक्त सीईसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है सीईसी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। सीईसी कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं या उन्हें उनके कार्यकाल की समाप्ति से पहले भी हटाया जा सकता है। देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहां पर जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं ये कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं या उन्हें उनके कार्यकाल की समाप्ति से पहले भी हटाया जा सकता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही हैं, तो आपका यहां पर सही आंसर है नौ का सी। अब देखिए, इनके हटाने की जो प्रक्रिया है, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया के समान ही पद से हटाया जा सकता है, यानी वही प्रक्रिया अपनाई जाएगी जो सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने की प्रक्रिया अपनाई जाती है। दसवां प्रश्न है आपका, राज्य मंत्रिपरिषद के प्रमुख के रूप में मुख्यमंत्री के पास निम्नलिखित में से कौन सी शक्तियां हैं? आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। वह राज्यपाल की सलाह पर मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल करता है। वह किसी मंत्री से इस्तीफा देने के लिए कह सकता है या मतभेद की स्थिति में राज्यपाल को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है। वह पद से त्यागपत्र देकर मंत्रिपरिषद समाप्त कर सकता है। देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही नहीं है, यानी मुख्यमंत्री मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल कर सकता है, इसके लिए उसे राज्यपाल से सलाह लेने की आवश्यकता नहीं है।
सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है, वह किसी मंत्री से इस्तीफा देने के लिए कह सकता है या मतभेद की स्थिति में राज्यपाल को उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला सही है। तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है, वह पद से त्यागपत्र देकर मंत्रिपरिषद समाप्त कर सकता है। तो यहां पर आपका सेकंड और थर्ड कथन सही है। तो आपका सही आंसर है दसवें का डी, केवल दो और तीन। ग्यारहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन मामलों में उच्च न्यायालय को भारत में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार प्राप्त है? संसद सदस्यों के निर्वाचन से संबंधित विवाद, नागरिकों के मौलिक अधिकारों का प्रवर्तन, विवाह और तलाक के मामले। देखिए, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का मतलब है उच्च न्यायालयों को कुछ विवादों की प्रथम दृष्टया सीधी सुनवाई करने का अधिकार है, न कि अपील के जरिए। ये बात प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में बताई गई है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है, संसद सदस्यों और राज्य विधानमंडल सदस्यों के निर्वाचन से संबंधित विवाद प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। आपका सेकंड वाला कथन भी सही है, नागरिकों के मूल अधिकारों का जो प्रवर्तन है ये भी प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आता है। तीसरा वाला कथन भी सही है, अधिकारिता का मामला, वसीयत, विवाह, तलाक, कंपनी कानून और न्यायालय की अवमानना, ये सब भी आपके प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में आते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला भी सही है। यहाँ पर आपके एक दो तीन तीनों ही सही है। तो आपका सही आंसर है ग्यारह का डी, यानी एक दो और तीन। बारहवां प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय राजनीतिक दल की स्थिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पूर्वोत्तर क्षेत्र के किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा नहीं प्राप्त है। निर्वाचन आयोग के पास एक राजनीतिक दल को मान्यता देने के साथ साथ मान्यता वापस लेने का भी अधिकार है। देखिए, भारत के निर्वाचन आयोग ने हाल ही में नेशनल पीपुल्स पार्टी को एक राष्ट्रीय दल घोषित किया है और यह दल इस दर्जे को प्राप्त करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला दल है। तो उस हिसाब से आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहां पर यह भी गलत है, निर्वाचन आयोग के अधीन राजनीतिक दलों से दर्जा वापस लेने का कोई यहां पर निर्वाचन आयोग को अधिकार नहीं दिया गया है। नहीं, वो मान्यता तो दे सकता है लेकिन उनसे दर्जा वापस नहीं ले सकता है। तो यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत है। तो आपका आंसर होगा यहां पर बारह का डी, ना तो एक और ना ही दो। तेरहवां प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान की अनुसूचियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है। तीसरी अनुसूची में शपथ एवं प्रतिज्ञान के प्रावधान शामिल हैं। त्रिपुरा के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान पांचवी अनुसूची में दिए गए हैं। इक्कीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल कर संवैधानिक भाषा का दर्जा दिया गया था।
देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। तीसरी अनुसूची में विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञान के रूप में व्याख्या की गई है। तो यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन यहाँ पर सही नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है त्रिपुरा के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान जो है पांचवी अनुसूची में दिए गए हैं। भारतीय संविधान की जो छठी अनुसूची है इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध है, न कि पांचवी में, नहीं छठवीं में दिए गए हैं। तीसरा वाला कथन जो है, ये वाला कथन भी आपका सही है। यहाँ पर 21वें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल कर संवैधानिक भाषा का दर्जा दिया गया है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन सही है। यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है तेरह का सी, केवल एक और तीन। चौदहवां प्रश्न है आपका, न्यायिक समीक्षा के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। पहला है, न्यायिक समीक्षा की शक्तियों में संवैधानिक संशोधन द्वारा कमी की जा सकती है। संविधान में कहीं भी न्यायिक समीक्षा शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है। देखिए, उच्चतम न्यायालय ने न्यायिक समीक्षा की शक्ति को संविधान की मूलभूत विशेषता या संविधान के मूलभूत ढांचे के तत्व के रूप में घोषित किया है। अतः न्यायिक समीक्षा की शक्ति को संविधान संशोधन के द्वारा भी कम या फिर समाप्त नहीं किया जा सकता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। जो आपका न्यायिक समीक्षा है इसका संविधान में कहीं भी उपयोग नहीं किया गया है, यानी इस न्यायिक समीक्षा जो वर्ड है ये कहीं भी संविधान में इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। तो आपका सही आंसर है चौदह का बी, केवल सेकंड। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी भूमिका या भूमिकाएं प्रधानमंत्री द्वारा नहीं निभाई जाती हैं? वह केंद्र सरकार के मुख्य प्रवक्ता हैं, वह सेवाओं के राजनीतिक प्रमुख हैं, वह संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, वह राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद के अध्यक्ष हैं। देखिए, यहाँ पर पहली वाली भी यहाँ पर ये भूमिका निभा रहे हैं, दूसरी वाली भी निभा रहे हैं और चौथी वाली भी निभा रहे हैं। तीसरी वाली भूमिका ये नहीं निभाते हैं। यानी कि यहाँ पर संयुक्त बैठक का जो प्रावधान है इसके लिए भारत का राष्ट्रपति गतिरोध को हल करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का आह्वान करता है और इसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पंद्रह का बी, केवल थर्ड। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।